हेलो दोस्तों, आज हम दो movie को आपस में कंपेयर करने वाले हैं कि इनमें से सबसे best movie कौन सी है। एक तरफ है jagame Thandhiram जो धनुष की आई है, new movie है, और दूसरी तरफ है अमेज़न प्राइम पे आई हुई sherni विद्या बालन की। ये दोनों movie ही बहुत अच्छी है, मगर इन दोनों movie में से सबसे अच्छी कौन सी है आज हम उस movie के बारे में डिस्कस करेंगे। पहले हम जिस movie की बात करेंगे अमेज़न प्राइम पे आई हुई विद्या बालन की sherni movie है। 2 घंटे 10 मिनट की ये movie है। IMDb पे 10 में से 7.3 स्टार इसे मिले हैं। रॉटन टमाटोज़ पे 100% और गूगल यूज़र ने 74% इसे लाइक दिए हैं। इस movie में सबसे तगड़ी एक्टिंग जिसने की है वो है विद्या बालन और विजय राज। ये एक रियलिस्टिक movie है, यूनिक कंटेंट है, गुड मैसेज है और एक इंस्पायर movie है। फैमिली के साथ अभी movie देख सकते हैं। कहानी एक जंगल से शुरू होती है जहाँ पे जानवर, इंसान और इंसानों के रूप में कुछ राक्षस भी रहते हैं। कहानी में जंगल बहुत ही ज़्यादा खतरनाक दिखाया गया है और एक जंगल को जिसने खतरनाक किया है वो एक टाइगर है जो इंसानों और जानवरों को मार रहा है अपनी भूख मिटाने के लिए। गांव वालों को टाइगर के आतंक से बचाने के लिए वहाँ पे एक फॉरेस्ट ऑफिसर भेजा जाता है जिसका नाम विद्या होता है। एक ईमानदार वन अधिकारी जो मानव पशु संघर्ष की दुनिया में संतुलन के लिए प्रयास करती रहती है। मनुष्य बनाम पशु संघर्ष को कई तरीकों से सुनाया जा सकता है। गहरे अंधेरे जंगल को रोमांटिक किया जा सकता है और एक ईमानदार ऑफिसर जो जंगल को अपने इस्तेमाल के लिए यूज़ नहीं करता। एक महिला वन अधिकारी के साथ जो पॉलिटिकल यूज़ होता है उस movie में हमें ये सब देखने को मिलेगा। इस movie में हमें जो सरकारी ऑफिसरों के ऊपर पॉलिटिकल प्रेशर बना रहता है काम करने के दौरान, वो सब हमें देखने को मिलेगा। विद्या बालन ने बहुत अच्छी एक्टिंग की है इस movie में। विद्या किस तरह से पॉलिटिक्स को अपने काम के बीच में नहीं आने देती, इस movie में हमें सब दिखाया जाएगा। अगर आप रियलिस्टिक movie को पसंद करते हैं तो ये movie आपके लिए एक गोल्ड साबित होगी। हमारी दूसरी movie है jagame Thandhiram. नेटफ्लिक्स पे आई ये movie 2 घंटे 37 मिनट की है। IMDb ने 10 में से 6.2 इसे रेटिंग दी है। रॉटन टमाटोज़ ने 50% और गूगल यूज़र ने 60% इसे लाइक दिए हैं। इस movie में हमें ये दिखाया जाता है कि विलन बनने के लिए आपको बॉडी होना ज़रूरी नहीं होती, क्योंकि इसमें धनुष की बॉडी बिल्कुल नहीं है। वो एक नॉर्मल देखने में नॉर्मल इंसान की तरह दिखते हैं, मगर उनकी धांसू एक्टिंग के साथ ये movie बहुत अच्छी है। ये एक मसाला movie है। इसके अंदर आपको fight और गैंग वॉर जैसे सीन देखने को मिलेंगे। इस movie के लीड रोल में आपको धनुष, जिसका नाम movie के अंदर सुरुली है, ये एक गैंगस्टर दिखाया जाएगा जो एक पराठे का रेस्टोरेंट चलाता है। अपने ठग जैसे व्यवहार के कारण इसको कोई दुल्हन नहीं मिलती, इसी वजह से आधी movie तक हमें ये नल्ला ही दिखाया जाएगा। जब भी इसकी शादी तय होती है, लड़की को इसके व्यवहार के बारे में जब पता चलता है तो लड़की इसे छोड़ के भाग जाती है। इसकी मुलाकात एक जॉन नाम के एक अंग्रेज़ से होती है जो लंदन में एक श्वेत वर्चस्ववादी डॉन होता है और इसका एक बॉस भी होता है जिसका नाम पीटर होता है। जॉन सुरली को एक सप्ताह के 2 लाख पाउंड देने का वादा करता है अगर वो उसके लिए काम करे। शिवदास के खिलाफ काम करेगा जो पीटर का कट्टर दुश्मन होता है। शिवदास लंदन में तमिलों के बीच काफ़ी फेमस होता है। सुरली इस ऑफर को एक्सेप्ट करता है और लंदन चला जाता है। लंदन में सुरली शिवदास और उसके गिरोह के बारे में काफ़ी कुछ सीख जाता है, जिसमें हथियारों की तस्करी शामिल होती है। सुरली को लंदन में एक श्रीलंकाई तमिल गायिका पसंद आ जाती है जिसका नाम अतीला होता है। वह एक विधवा होती है जिसका 7 साल का बेटा होता है। वह सुरली की भावनाओं को पढ़ लेती है क्योंकि लड़कियों को एक गॉड गिफ्ट होता है जो लड़कों की भावनाएं पढ़ सकते हैं बड़े आसानी से। बाद में वह दोनों एक डेट पे जाते हैं जहां पे उन पर एक हमला हो जाता है। फिर सुरली को पता चलता है कि हमला करवाने वाली वो लड़की ही है। उसकी प्रेमिका उसे बता देती है ये हमला उसी ने करवाया है, मगर वह सुरली से प्यार करने लगती है, इसलिए सुरली को बोलती है कि उसने ही सुरली को इस हमले से बचाया है।
ये movie एक मसाला movie है, मस्त फाइटिंग movie है। ये दोनों movie अपनी जगह बहुत अच्छी हैं। एक movie में हमें ईमानदार ऑफिसर और एक movie में हमें गैंगस्टर दिखाया जाता है। बाकी आपको कौन सी movie अच्छी लगी आप नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। मुझे तो sherni movie ज़्यादा best लगी क्योंकि ये एक रियलिस्टिक movie लगी। ऐसा नहीं है कि मुझे एक मसाला movie, एक फाइटिंग movie पसंद नहीं है, मगर sherni movie के सामने मुझे ये movie थोड़ी कम अच्छी लगी।
बाकी इन दोनों movie का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप डाउनलोड करके फ्री में देख सकते हैं।
वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बराबर में घंटे वाले बटन को दबा दें ताकि आने वाली वीडियो आपको पता चल जाए। Thank you for watching this video.